मटर की इतनी सारी रेसिपीज़ बनी रही है तो फिर मटर पुलाव क्यों रेस में पीछे रहे? मटर पुलाव क्यों ना बने? तो आज हुआ यूँ कि मुझे भूख लगी थी और समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाऊँ। फ्रिज खोला तो बस मटर था तो मैंने सोचा चलो क्या बनाए, मटर से क्या बनाए, ऐसे सब्ज़ी वब्जी कुछ भी बनाने का मन नहीं कर रहा था तो फिर यहाँ पे बना लिया मटर pulao. Hello everyone, welcome back to my channel just another foodie girl. तो चलिए चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे है दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज पत्ता। यहाँ पे मेरे पास बड़ा वाला तेज पत्ता था तो मैंने उसे हाफ कर लिया अपनी क्वांटिटी के हिसाब से। एक स्टार यानी कि फूल चक्र, दो लवंग, एक बड़ी इलायची, इसे तोड़ के लेना है। आप कभी भी बड़ी या छोटी इलायची कोई भी ले उसे तोड़ के ही यूज़ करें, तभी उसका फ्लेवर आता है। इसी के साथ लिया है दो छोटी इलायची, चार काली मिर्च या गोल मिर्च आप जो भी बोलते हो, और इसी के साथ यहाँ पे है एक छोटी चम्मच जीरा। इस बाउल से मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप बासमती राइस। अभी हम इसे अच्छे से तीन पानी धुल लेंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से धुलना, नहीं तो ये चावल टूट जाए। यहाँ पे मैंने चावल को तीन पानी धुल लिया है और हमें इसे पानी में सोख करके रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम इसे डायरेक्ट बनाएंगे। और यहाँ पे मैंने थ्री बाई फोर्थ कप मटर ले लिया है। जिस बाउल से मैंने चावल लिया था उसी बाउल से मटर लिया है। और इसी के साथ यहाँ पे ले लिया है एक छोटे साइज़ का प्याज, इसे लंबा लंबा कट कर लिया है। अभी हमें एक कुकर ले लेना है और उसे गैस पे गर्म होने के लिए चढ़ा देना है। फिर उसमें डाल देना है एक चम्मच घी और इसी के साथ हमने जो भी खड़े मसाले रखे थे वो डाल देना है। उसके बाद उसे अच्छे से कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेना है, पाँच से दस सेकंड्स मैक्सिमम होंगे। उसके बाद जो हमने कटे हुए प्याज रखे हैं वो डाल देना है और फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज को दो मिनट के लिए भून लेना है। प्याज को भूनते हुए यहाँ पे मुझे दो मिनट हो चुके हैं तो अब इसमें डाल देंगे हरा मटर। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे नमक। नमक यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, मतलब इस मटर प्याज और जो चावल है ना उसके लिए भी हम यहीं पे नमक डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से ढक के दो मिनट के लिए भून लेंगे। मटर को भूनते हुए मुझे दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम ढक्कन हटाएंगे। एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो हमने चावल धुल के रखे थे ना वो यहाँ पे डाल देने हैं और उसे भी बिल्कुल हल्के हाथों से दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। चावल को भूनते हुए यहाँ पे मुझे दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो जिस बाउल से मैंने चावल लिया था उस बाउल से यहाँ पे मैं डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ, मतलब एक कप चावल के लिए डेढ़ कप पानी, ऐसा होना चाहिए मेजरमेंट। अभी हमें यहाँ पे कुकर का ढक्कन लगा देना है और मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी आने देना है। तो हमारे तीन सीटी लग चुके हैं तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हमें प्रेशर निकलने तक का वेट करना है। जब प्रेशर अच्छे से निकल गया तो मैंने यहाँ पे कुकर का ढक्कन खोला। अब एक फोक की हेल्प से आपको बिल्कुल हल्के हाथों से चावल को इस तरीके से देखना है और आप देखो कि इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं है। अभी आपको क्या करना है, ढक्कन नहीं लगाना है, बस बस हल्का सा इसे इस तरीके से रख के एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। अब हमारे एक मिनट हो चुके हैं तो हम ढक्कन हटाएंगे और आप देखो कि हमारा जो मटर पुलाव है वो बिल्कुल बन के रेडी है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अब हम इसे सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी इस रेसिपी को आप लंच में खा सकते हैं, डिनर में अगर आप चावल प्रेफर करते हो तो भी खा सकते हैं, या फिर लंच बॉक्स में लेके जा सकते हैं। ये परफेक्ट इसे रायते के साथ सर्व करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन पे क्लिक कर दे, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन चला जाए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसी लगी और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। अभी हम इसे थोड़ा सा धनिया पत्ते से गार्निश कर देंगे ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। और इसको मैंने सर्व किया है दही के साथ और उसके ऊपर थोड़ी सी लाल मिर्च की पाउडर डाल दी थी।
मैं आपको सच्ची सच्ची बता रही हूँ, ये बहुत ही यम बन के रेडी हुई थी तो एक बार ट्राई ज़रूर करना और मुझे बताना कि आपको कैसी लगी। आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे फिर एक इसी तरह की ईजी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.